नमस्कार किसान मित्रों किसान मित्रों, आज हम बात करेंगे मटर की खेती के बारे में। इस समय किसान मित्रों, मटर की फसल में कौन कौन सा खाद का स्प्रे करना चाहिए और मटर की फसल में फलियाँ आ चुकी हैं या आने वाली हैं, कहीं कहीं तो काफ़ी बड़े बड़े दाने भी दिखाई देने लगे हैं, तो इन पर कीटों का अटैक होता है और कौन कौन सा फंगिसाइड का प्रयोग आपको करना चाहिए, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको जानकारी देना चाहते हैं और एक सफल खेती आप कर सकते हैं।
बात करते हैं स्प्रे शेड्यूल जो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अब मटर की फसल पर कई प्रकार के कीट और कई प्रकार के फंगस आते हैं और भी कई प्रकार की ऐसी समस्या आती है जैसे माहू, एफिड, लीफ माइनर, काली मस्सी, इसके अलावा फली छेदक इल्ली का प्रकोप देखने के लिए मिलता है एवं rust, leaf spot, powdery mildew के साथ साथ डंपिंग ऑफ की समस्या आती है और कॉलर रोट के साथ साथ पॉड ब्लाइट की भी समस्या देखने के लिए मिलती है। तो हम इस वीडियो के माध्यम से जो आपको स्प्रे बताने वाले हैं, आप कीटों को और पेस्ट के साथ साथ सही प्रकार के फंगस को आप मैनेजमेंट कर सकते हैं। तो फर्स्ट स्प्रे हमको कब करना है और कौन-कौन सी कीटनाशक और कौन कौन सी फंगिसाइड को लेना है। तो जब हमारी मटर की फसल बुआई से 20 से 25 दिन की होती है तो हमको 15 लीटर पानी में एसीफेट और इमिडाक्लोप्रिड का जो कॉम्बिनेशन आता है डब्ल्यू पी फॉर्म में, कीटनाशक को 35 ग्राम लेना है और इसके साथ एक फफूंदनाशक मिक्स करना है मैंकोजेब पचहत्तर परसेंट। डब्ल्यू पी फंगिसाइड को 40 ग्राम लेना है और सिजेंटा कंपनी की क्वांटिस यानी एक हम बायो स्टीमुलेंट ले रहे हैं 40 एम एल और स्टिकर मिलाकर हम 15 लीटर पानी की दर से स्प्रे करने वाले हैं। ये था फर्स्ट स्प्रे। सेकंड स्प्रे, तो जब हमारी मटर की फसल 40 से 50 दिन की होती है तब हम दूसरा स्प्रे करने वाले हैं। टेबुकोनाजोल 10% प्लस सल्फर पैंसठ परसेंट डब्ल्यू जी को हम लेने वाले हैं 40 ग्राम और एम्प्लीगो यानी क्लोरेंट्रानिलिप्रोल और लैम्डा साइलोथ्रिन का जो कॉम्बिनेशन आता है 8 एम एल लेना है और इसके साथ एक फ्लावर के लिए टॉनिक ले सकते हैं, चाहे तो आप फेंटाक प्लस 10 एम एल ले लीजिए या फिर आइसा एग्रो की C F tone ten L tonic को ले लीजिए 30 एम एल। किसी एक टॉनिक को मिक्स करके आप 15 लीटर पानी में घोल करके सिलिकॉन चिप को मिला करके आप स्प्रे कर दीजिए। इस वीडियो के माध्यम से हमने मटर की फसल पर दो स्प्रे के बारे में बताया है। यदि आप अपनी मटर की फसल पर स्प्रे करते हैं तो जो वनस्पतिक बढ़वार है, कीट लगने वाले हैं, कीटों को मुक्त करेंगे, फंगस कंट्रोल कर पाएंगे और जो वनस्पतिक बढ़वार है वो भी काफ़ी अच्छी होने वाली है। लेकिन हमारे किसान भाई पूछेंगे कि क्या इन दो स्प्रे के अलावा भी कोई सस्ते स्प्रे हैं जो मटर की फसल पर स्प्रे किए जा सकते हैं? तो जी बिल्कुल हैं, सस्ते हैं और काफ़ी अच्छा भी आपको रिजल्ट मिलने वाला है। तो 15 लीटर पानी में जब आपकी मटर की फसल 20 से 25 दिन की होती है तो कॉन्फिडोर दस एम एल साफ ले सकते हैं 40 ग्राम और एन पी की घुलनशील खाद उन्नीस उन्नीस साठ ग्राम पंद्रह लीटर पानी में घोल करके आप स्प्रे कर सकते हैं। सेकंड स्प्रे, तो जब मटर की फसल 40 से 50 दिन की होती है तो टाटा की ताकत 40 ग्राम, फेंटा प्लस टॉनिक दस एम एल पंद्रह लीटर पानी में घोल करके आप स्प्रे कर दीजिए। तो आप चाहें तो हमने दो स्प्रे और भी सस्ते रेंज पर बताए हैं। जो हमने पहले स्प्रे बताए थे वो काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन जो हमने सेकंड पर बताए वो भी काफ़ी अच्छे हैं। तो जो आपके पास उपलब्ध हों, जो टेक्निकल आपके पास अवेलेबल हों, आप उनका स्प्रे करके भी काफ़ी अच्छे तरीके से मटर की खेती कर सकते हैं। अगले टॉपिक के ऊपर डिस्कस करते हैं खाद का शेड्यूल यानी फर्टिगेशन शेड्यूल। तो मटर की फसल पर भी सल्फर की अधिक आवश्यकता पड़ती है। देखिए नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास की तो आवश्यकता पड़ती ही है, लेकिन मटर की फसल पर सल्फर की भी आवश्यकता पड़ने वाली है। तो हमने जब बुआई कर रहे थे, खेत की तैयारी कर रहे थे, तो उसी समय हमने सिंगल सुपर फास्फेट खाद का प्रयोग किया था, जिसमें काफ़ी हद तक सल्फर की पूर्ति हो गई है। लेकिन हम खाद के शेड्यूल पर सल्फर का भी प्रयोग करने वाले हैं, जिससे उपज उत्पादन काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाए। तो फर्स्ट खाद का जो डोज है 25 से 30 दिन की होती है, तो मटर की फसल पर 45 किलोग्राम यूरिया, 5 किलोग्राम सूक्ष्म पोषक तत्व युक्त खाद 5 किलोग्राम और 5 किलोग्राम सल्फर जो 90 percent W D G form में आती है 5 किलोग्राम, इन तीनों को मिक्स करके जड़ों के पास देकर सिंचाई कर दीजिए। केवल एक खाद की आवश्यकता है। लेकिन यदि आप अपनी मटर की फसल पर दो खादों को देना चाहते हैं, दो डोज को देना चाहते हैं, तो पहला डोज जब आपकी मटर की फसल 15 से 20 दिन की होती है तो 25 किलोग्राम यूरिया और 5 किलोग्राम सल्फर को प्रति एकड़ की दर से जड़ों के पास देकर सिंचाई कर सकते हैं। और सेकंड खाद 30 से 35 दिन की मटर की फसल होती है तो यूरिया 25 किलोग्राम और 8 किलोग्राम सागरिका, इन दोनों को मिक्स करके जड़ों के पास देकर सिंचाई कर सकते हैं। अब आप चाहें तो एक डोज को दे सकते हैं 25 से 30 दिन, या फिर उसी डोज को डिवाइड कर सकते हैं दो भागों पर, यानी 15 से 20 दिन फर्स्ट डोज और सेकंड डोज 30 से 35 दिन। जो आपको अच्छा लगे, सस्ता समझ में आए, आप वो काम कर सकते हैं। बात करते हैं मार्केटिंग रेट। तो मटर का जो रेट है यह आवकों पर निर्भर करता है। कभी-कभी हमको काफ़ी अच्छा रेट मिल जाता है, जैसे बीस रुपये के जी, तीस रुपये के जी, चालीस रुपये के जी। तो यह आवकों पर और क्वालिटी पर काफ़ी ज़्यादा डिपेंड रहने वाला है। तो यदि आप मटर की अर्ली फार्मिंग करते हैं तो काफ़ी अच्छा आपको फ़ायदा होने वाला है। बात करते हैं उत्पादन, तो आप एक एकड़ में 35 से 36 क्विंटल प्रति एकड़ की दर से उत्पादन निकाल सकते हैं। यदि हमने जिस प्रकार बताया है, शेड्यूल बताया है, स्प्रे शेड्यूल बताया है, यह उत्पादन और भी बढ़ सकता है। और यदि आपकी मिट्टी थोड़ी सी कमज़ोर है या फिर आपने देख रेख सही तरीके से खाद का शेड्यूल नहीं चलाया है तो जो उत्पादन हम बता रहे हैं यह घट भी सकता है। अब बात करते हैं प्रॉफिट के बारे में। तो मान लीजिए उत्पादन पैंतीस छत्तीस क्विंटल एकड़ के हिसाब से होता है, तीस क्विंटल को ही पकड़ लेते हैं, तो आपको यदि तीस रुपये के जी का रेट मिल जाता है तो आप नब्बे हज़ार रुपये एक एकड़ से कमा सकते हैं। यदि मान लीजिए पच्चीस का रेट मिल गया तो पचहत्तर हज़ार, या फिर यदि मान लीजिए बीस का ही रेट मिल गया तो साठ हज़ार रुपये तक आप एक एकड़ से कमा सकते हैं। और यदि कहीं पंद्रह का ही रेट मिला तो आप एक एकड़ से लगभग पैंतालीस हज़ार रुपये के आसपास कमा सकते हैं। सभी लागत को निकाल कर भी हम कह सकते हैं कि आप बड़े ही आसानी से साठ से सत्तर हज़ार रुपये आप एक एकड़ से कमा सकते हैं। यदि आप मटर की बुआई दस एकड़ पर करते हैं तो कैलकुलेशन तो सात लाख बता रहा है, वैसे आप बड़े ही आसानी से पाँच लाख रुपये भी आप दो ढाई महीने पर कमा सकते हैं, जो काफ़ी अच्छी बात है। यानी कम दिनों की ये फसल है हरे मटर की और आप कम से कम समय पर भी काफ़ी अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। जिस प्रकार हमने आपको जानकारी शेयर की है, यदि इस प्रकार करते हैं तो लगभग आपको पंद्रह हज़ार बारह हज़ार रुपये के आसपास आपको एक एकड़ का खर्च आने वाला है। बात करते हैं फर्स्ट हार्वेस्टिंग यानी पहली तुड़ाई। तो जो तुड़ाई है फर्स्ट, ये काफ़ी ज़्यादा वैरायटी पर डिपेंड, काफ़ी ज़्यादा निर्भर करती हैं। कुछ ऐसी वैरायटी हैं जो सौ से एक सौ दस दिन में तैयार होती हैं, जैसे गोल्डन जी एस टेन है, या फिर कुछ ऐसी अर्ली वैरायटी भी हैं जो साठ पैंसठ दिनों पर तुड़ाई के लिए तैयार हो जाती हैं। तो यह वैरायटी पर ही डिपेंड करती है। और यदि लाइफ साइकिल की बात करें तो दो से तीन महीने की यह टोटल फसल है। मटर की अर्ली बुआई करके भी आप उसी खेत पर गेहूँ को टाइम से बो सकते हैं। कुछ जो तुड़ाई है, हार्वेस्टिंग है, कई स्थानों पर दो तुड़ाई, कई स्थानों पर तीन तुड़ाई। ये जो तुड़ाई है, हार्वेस्टिंग टोटल तीन या फिर दो, यह वैरायटी पर काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करती हैं। कुछ ऐसी वैरायटी होती हैं जो दो तुड़ाई के बाद एकदम साफ करना पड़ता है खेत को, और कुछ ऐसी भी वैरायटी हैं जिनको आप तीन तुड़ाई भी ले सकते हैं। यदि पीलापन की समस्या आ रही है तो कुछ नहीं करना, आपको प्रॉपर खाद का डोज चलाना है और सिंचाई टाइम टाइम से मेंटेनेंस सुधार के रखना है। मटर की अंगेती खेती करने से आपको काफ़ी अच्छा मुनाफा, काफ़ी अच्छा आपको रेट मिल सकता है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो पर हमने मटर की उन्नत सफल खेती की step by step A to Z जानकारी शेयर की। यदि आपको यह वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को किसान हित पर लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।